पर देश का पहला चैनल देश का अपना चैनल पसलों की भाव से लेकर उनकी आवक तक पैदावार से लेकर बुआई के शेत्रफल तक आयाद से लेकर निर्यात तक घरेलू से लेकर वैश्वेक बाजार तक मन्यों की सही और ताजा जानकारी पाएं विशेशक्यों की राय का लाव उठाएं देखे मंडी खबर सोमवार सी शनिवार शाम पांच बचे सिर्फ दूरदार्शन के सानक पर थीली के साथ बदलते भरत की शाम प्रफ दोगन से का लिए प्राव बचेश्ट पाहर जाएं आए़ प्रौप्ट का लावमपल दूर्शन के साथ भरत की शाम आए़ टूर्शन के साथ दूर्ट अण पर चाम प्रावमपल नमस्कार आप देख रहे हैं दूरदाशन के सान मंडी खबर में स्वागत आप सभी का मैं हूँ आपके साथ अदुती शर्मा अगले आदे घंडे के दौरान आपको बताएंगे किस कृषी जिंस के भाव में आई तेजी और किस में आई मंदी अगे किस उर जा सकता है जिंसो का बासार आज हम खास तोर से बात करेंगे धान, अरहर, मोटे अनाज, तेलौजी रेकी इसके अलावा भी कई और जिंसो के बासार भाव आप मंडी खबर में जान सकेंगे और साथ ही आपको बता दें कि बासार की जानकार साहिल गोयल जी से भाव पर चर्चा भी होगी आईए बुलेटन के शुरुआत करते हैं सुर्खियों के साथ धान की पैदावार 1355.42 लाख टन होने का अनुमान चालू खरीब सीजन में आगे चल रही धान की बुआई आई ये बात करते हैं धान के बाजार की ही बताएं आपको की हफते के आखिरी कारोबार ये दिन आने की शनिवार को क्रश्योपज मंडियों में धान की जो आवक है वो सामानिसी दर्च की गई है वहीं इसके भाव की बात करते हैं तो कुछ मंडियों में भाव में घटत बढ़त दर्च की गई साती कुछ मंडियों में स्थिरता भी देखने को बिली धान की कारुबार पर पेश है रेपोर्ट मंडियों में धान की आवत सामान्य बनी हुई है भाव की बात करें तो चरामा मंडी में धान के सौधे मजबूती के साथ हुए वहीं लखीमपूर मंडी में धान के भाव नरम रहे जबकि दाहोद और सहारनपुर मंडी में इस दोरान धान के भाव में कोई बतलाव देखने को नहीं मिला एगमर्निट के मुताबिक धान का कटोरा कहे जाने वाले राज्य चित्पीस गड़की चरामा मंडी में 20 अक्तूबर को धान का भाव रहा 2150 रुपए 21 अक्तूबर को इसके भाव में 50 रुपए की तेजी आई और भाव हो गया 2200 रुपए जबकि उत्तरप्रदेश के लखीमपुर मंडी में इस दोरान धान के सौधों में नर्मी के साथ कारुवार हुआ यहाँ 20 अक्तूबर को धान का भाव था 2500 रुपए 21 अक्तूबर को इसके सौधे 15 रुपए तूटकर 2050 रुपए पर हुए राजी की सहारनपुर मंडी में बीते दो दिनों के दोरान धान के भाव स्थिर रहे यहाँ 20 और 21 अक्तूबर को धान 2183 रुपए पर विकी इसी तरह गुजरात की दाहौद मंडी में 20 अक्तूबर को धान का भाव रहा 1770 रुपए जो की 21 अक्तूबर को भी 1770 रुपए पर टिका रहा बुआई की बात करें तो चालू खरीफ सीजन में देश के ज्यादतर हिस्तों में धान की बुआई चल रही है क्रिशी मंत्राले के मताबग साल 2023 के लिए खरीफ धान की बुआई बीते साल से आगे चल रही है अब तक खरीफ धान की बुआई 411 लाख हीक्तेयर के पार पहुंच गई है जबकि बीते साल इस तोरान खरीफ धान की बुआई 400,720,000 हीक्तियर में हुई थी यानि इस साल खरीब धान की वुआई बीते साल के मुकाबले 10,08,000 हेक्टेर आगे चल रही है बात धान की पैदाबार की करें तो घरील उस्तर पर इस साल धान की पैदाबार रिकॉर्ड उस्तर पर जा सकती है क्रिशिम मंत्राले के तीसरे अग्रिम अनुमान के मताबिक देश में धान की उपज साल 2022 से इसके दोरान 1355,42,000 होने का अनुमान जताया गया है ये उपज बीते साल के तुलना में 60,71,000 अधिक है जबकि साल 2021-22 में धान की पैदावार 1294,71,000 रही थी तो अभी रिपोर्ट के जरिये हमने धान के कारुबार के बारे में जाना बाजार में किस तरह की परिसितियां बनी हुई है आएए आगे के महल के बार में जानकारी के लिए रुख कर लेते हैं हमारे कमाजिटेक्स पर साहिल गोयल जी का हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गये हैं तो ऐसे में हमारे जो किसान हैं वो क्या कर सकते हैं जिनके पास टॉक है उन्हें आप क्या सलाह देंगे बिल्कुल किसान भाई में धान के अंदर तेजी करके चल सकते हैं अक्टूबर नुमबर के दौरान हमें 200-500 रुपे क्विंडल तक की तेजी देखने को मिलेगी और अगर किसान बंढारन शमता रखते हैं फरवरी मार्स तक का इंतजार कर सकते हैं तो ये तेजी बढ़कर 400 रुपे क्विंडल तक जा सकती है विल्कुल आगे और भी जादा तेजी का अनुमान है मजबूती का फायदा उठा सकते हैं हमारे किसान पस आपको थोड़ा सा इंतजार करके चलना होगा ये तो बात हो गई धान की और इसके साथ साहिल जी आपसे गुजारशा बने रहे ह फिल्हाल हम बढ़ते हैं आगे रुख करते हैं बाकी की सुर्ख्यों का अरहर के भाव में घटत बढ़त जारी मैंपुरी मंडी में स्थिर बाजार भाव पर हुआ कारुबार ध्रोल मंडी में 13,890 रुपए पर हुए तिल के सौधे राज़कोट मंडी में 16,150 रुपए रहा पासार भाव अब बुलिटन में बात अरहर के बासार की बताएं आपको कि क्रिश्यों पज मंडियों में हफते के आखिरी कारुबारी दन यानिकी शनिवार को अरहर की जो आवक है सामाने सी दर्च की गई है इसके बासार भाव की बात करें तो इसके कारोबार में मिला जुला सा रुख देखने को मिल रहा है किस तरह से हो रहा है देश के अलगलग मंडियों में अरहर की बाजार में कारूबार दिखाते हैं इस रिपोर्ट के जरिये क्रिशियोपज मंडियों में अरहर की आवक सामान्य है हाजर भाव के बात करें तो जमपुसर और अलिगर मंडी में अरहर के सौधे मजबूती के साथ हुए जबकि दाहोद मंडी में दोरान अरहर के भाव में गिरावट के साथ कारुबार हुआ वहीं मैनपुरी मंडी में अरहर के भाव स्थर रहे एकमार निट के मुताबिक गुजरात की जमपुसर मंडी में 20 अक्तूबर को अरहर का भाव था 5,800 रुपए 21 अक्तूबर को इसके भाव में 100 रुपए की मजबूती आई और भाव 5,900 रुपए पर पहुँच गया राजिकी दाहौद मंडी में दौरान अरहर के सौदों में नर्मी के साथ कारुबार हुआ 20 अक्तूबर को यहां अरहर का भाव रहा 9,600 रुपए 21 अक्तूबर को इसके सौदे 100 रुपए लुढ़क कर 9,500 रुपए पर हुए उत्तर प्रदेश के मैंदपुरी मंडी में अरहर के भाव के बात करें तो यहां 20 अक्तूबर को अरहर का भाव रहा 9,350 रुपए 21 अक्तूबर को इसके भाव में कोई वरलाव नहीं आया और भाव 9,350 रुपए पर टिका रहा उत्तर प्रदेश की ही अलिगड मंडी में अरहर का कारुबार तेजी के साथ हुआ यहां इसका भाव 21 अक्तूबर को 10 रुपए बढ़कर 9,340 रुपए से 9,350 रुपए पर पहुँच गया चालू खरीब सीजन में अरहर के बुआई देश भर के ज्यादतर राज्यों में हो रही है क्रिशी मंत्राले के मताबिक खरीब अरहर की बुआई बीते साल से पीछे चल रही है साल 2023 के लिए जारी आंक्डों के अनुसार अरहर की खेती 43,79,000 हेक्टेर में हो चुकी है जबकि बीते साल की समान अर्थी के दौरान अरहर की भुआई 46,6,000 हेक्टेर में हुई थी बात अरहर की पैदावार की करें तो घरे लुस्तर पर इस साल खरीब अरहर की पैदावार में कमी देखने को मिल सकती है क्रिशी मंत्राले के तीसरे अग्रिम अनुमान के मताबिक देश में साल 2022-23 के दौरान खरीब अरहर की पैदावार 34,30,000 होने की उम्मीद है जबकि बीते साल की समान अर्थी के दौरान अरहर की उपज 42,20,000 तन रही थी यानि इस साल खरीब अरहर की पैदावार में 7,90,000 तन की कमी देखने को मिल सकती है जिसका असर अरहर के बाजार भाव पर पड़ सकता है तो जाना अपने अभी अरहर के बाजार के हाल के बारे में आएए आगे की जानकारी के लिए रुख कर लेते हैं साहिल जी, अरहर के बाजार भाव को लेकर किस तरह की प्रतिक्रिया रहेगी आपकी? सीजन में भी ये मांग बढ़ने की उमीद लगाई जा रही है तो जब मांग बढ़ेगी तो जाहर तो पर प्रभावित होंगे बाजार भाव तो ऐसे में इसका फाइदा हमारे किसान कैसे इठा सकते हैं? क्या सला रहेगी आपकी? बिल्कुल किसान भाइवेन अरहर के अंदर तेजी करके चल सकते हैं अक्टूबर नॉमबर के दुरान हो सकते हैं सतर से सो रुपे क्विंडल तक की तेजी देखने को मिलेगी और अगर किसान बंढ़ारन शम्ता रखते हैं तेजी बढ़कर 1500-500 रुपे क्विंडल तक और जा सकती है बिल्कुल तो फरवरी मार्श तक इसमें मजबूती का ही अनुमान है क्योंकि आगे अच्छी मांग का यहां पर अनुमान लगाया जा रहा है तो ऐसे में हमारे किसान थोड़ा सा इंतजार करके और मन्डियों में निगरानी बना कर चल सकते हैं बातों को यह अरहर की बढ़ते हैं आगे अगर आपको बताते हैं देश के अलग-अलग मन्डियों में पपीती की जुबिकवाली है वो किस तर पर हो रही है बात होगी गुजरात की दीसा मन्डिया की तादिम पपीते का जो बाजार भाव है 3500 रुपाई प्रतिक्विंटल यहां दर्श किया गया है जबकि महराश्ट की पुणे मंडी में सौधे 3000 रुपाई प्रतिक्विंटल पर हुए हैं वक्त हो चला है छोड़े से ब्रेक का ब्रेक के उस पार बात होगी मोटे अनाच की आप बने रहे दूर दर्शन के सांद पर देखते रहे मंडी खाबर कहां होगी बारिश किस जल्हा पड़ेगी बर्फ कहां रहेगा गोहरा कैसा रहेगा तापमान परेटन इस धलो पर क्या रहेगी मौसम की स्थिती जानने के लिए लेखे मौसम खाबर रुजाना शाम साड़े साथ बजे सिर्फ डीडी किसान पर बुलिटन के इस हिसे में जानेंगे रागी के बारे में लेकिन आए पहले बात कर लेते हैं जो के बासार की बताएं आपको कि कृष्यू पज मंडियों में शानिवार को जो की आवग बिल्कुल सीमित सी दर्च की गई है बात हम इसके हाजर भाव की करते हैं तो एक माक ने बुलिट के अनुसार राजिस्थान की जो जैपूर मंडी है यहां पर जो का बासार भाव 1775 रुपर प्रति क्विंटल दर्च क्या गया जबकि उत्रब्रदेश की गासेबाद मंडी में इस दौरान जो के सौदे 2207 रुपर प्रति क्विंटल पर हुए आसमगर मंडी में इसका बासार भाव 2265 रुपर प्रति क्विंटल दर्च किया गया समी बासार भाव आवक और गुणवर्ता के अनुसार है अब बात करते हैं उपज पर तो बता दे कि जो की उपज जो है इस साल बीते साल की मुकाबले जादा हो सकती है जिहां रभी जो क आपर सिक्र कर रहे हैं कृशी मंत्राले के तीसरे अगरेम अनुमान के मुताबिक रभी जो की जो उपज है साल 2022-23 के दौरान 16,87,000 तन होने का अनुमान जताया गया है जबकि साल 2021-22 के आकड़ों पर नजर डालते हैं तो इस दौरान रभी जो की जो पैदावार है 13,71,000 तन रही थी यानि कि इस साल रभी जो की उपज में 3,16,000 तन तक की बढ़ोत्री देखने को मिल सकती है जिसका असर आगयाने वाले समय में जो की बासार भाव पर पढ़ सकता है जो की बात हो गई अब आपको बताए कुल मोटे अनाच के हाल के बारे में तो इस साल देश मे कुल मोटे अनाच की उपज में भी अच्छी खासी बढ़त देखने को मिल सकती है कुरुशी मंतराले के तीसरे अगरे मनुमान के मताबिक साल 2022-23 के दौरान मोटे अनाच की जो पैदावार है 547.48 लाग टन के पार जा सकती है जबकि बीते साल के अगर हम बात करते हैं तो स अमान अवधी के दौरान मोटे अनाच की उपज 511.01 लाग टन रही थी आपको बता दे कि इस बढ़ी होई उपज का जो असर है आगे आने वाले समय में मोटे अनाच में शामिल बाज्रा रागी जुवार के बाजार भाव पर पढ़ सकता है तो कुल मोटे अनाच की अगर हम उपज की बात करते हैं इसमें तो बढ़ोतरी है ही खासता और पर अगर जो का जिक्र किया जाए तो इसमें भी बढ़ोतरी ही दर्शा रहे है इसके आंकडे तो ऐसे में साहिल जी आपसे जाना चाहेंगे कि आगे आने वाले समय में जो के बाजार भाव जो हैं किस तरह से प्रभावित हो सकते हैं जी बिल्कुल देखे अगर हम जो के आंकोड़ बनाजर डालते तो जो के जो फंडमेंटल हैं इस साल के शुरू से ही मजबूत बने हुए हैं महा दर्मा हम देख रहे हैं कि लगबग 2-4 परतिशत की घरेलू मांग में इजाफा होते हुए दिखाई दे रहा है निर्यात मांग के अंदर भी पिछले वर्ष के मुकाबले लगबग 5-7 परतिशत का सुधार देखने को मिला है जी बिल्कुल तो इहां पर सुधार देखनी को मिल रहा है तो ऐसे में आगी क्या महाल रह सकता है जिससे हमारे कि जार कर सकते हैं तो यह तेजी बढ़कर जो है लगबख 300-300 रुपे कुटल तक जा सकती है बिल्कुल तो आगे और भी सादा मजबूती का अनुमान है मारे के सान मंडियों में निग्रानी बना कर और साथी साथ इंतजार करके चल सकते हैं जो की बात हो गई बढ़ते हैं आ चाल सोट मंडी का जिकर करें तो यहां पर बिखवाली हुई 2145 रुपाय प्रति कुटल पर जबकि उत्तरप्रदेश की टुंडला मंडी की बात करते हैं तो यहां पर 2500 रुपाय प्रति कुटल पर इसकी बिखवाली तरशिक्षी कई सभी जो बासार भाव हमने आपको बता के अनुसार हैं बाजरे का हाल आपनी जान लिया अब बात करते हैं बुलेटन में हम रागी के बासार की जादतर कृशी उपच मंडियों में रागी की आवक खासी सीमित सी बनी हुई है शनिवार को एकका दुखा मंडियों में ही रागी बिखवाली के लिए पहुची अग की महराष्ट के पुणे मंडी में सौधे 4,150 रुपए पते कुविंटल पर हुए बासार भाव आवक और गुणवत्ता के अनुसार है बताएं आपको की बीते कुछ समय से पीछे चल रही खरीफ रागी की जबुआई है उसमें आप कुछ बढ़त देखने को मिल रही है च 10,50,000 हेक्टेर में हो चुकी है जब की बीते साल की समान अवधी में वुआई जो है 10,49,000 हेक्टेर में हुई थी अब हम रागी की उपज की बात करते हैं तो इस साल खरीफ रागी की पैदावार बीते साल के मुकाबले कुछ कम हो सकती है कुछ की मंतराले के तीसरे अग्रिम अनुमान के मुताविक खरीफ रागी की उपज साल 2022-23 के दौरान 15,97,000 होने का अनुमान है जब की 2021-22 के दौरान खरीफ रागी की पैदावार 17,00,000 रही थी यानि की साल रागी की उपज में एक लाग 4,000 तक ही कमी देखने को मिल सकती है जिसका असर आगे आने वाले समय में कहीं न कहीं इसके बाजार भाव पर पढ़ सकता है तो रागी के हाल के बारे में भी जान लेता है कमोडिटी एक्सपोर्ट से आगे की सोच जाते दिखाए दे रहे हैं रागी के बाजार भाव क्या कहेंगे साहिल जी अच्छी यहां पर मांग बनी हुई है और समाने रूप से हम देख रहे हैं कि तेजी भी हो रही है तो ऐसे में किसान क्या कर सकते हैं कब तक फायदा उठा सकते हैं हमारे किसान बिल्कुल अक्टूवर नवंबर के दौरान इसमें और भी चादा तेजी का नुमान है फायदा उठा सकते हैं किसान थोड़ा सा बस आपको निगरानी बना कर चलना है मंडियों में इसके साथ बढ़ते हैं आगे जौर के बाजार भाव की जानकारी आप तक पहाँचाते ह है कुछ रात की राज कोड मंडी का जिकर करेंगे जवार का जो बाजार भाव है 5500 रुपाय प्रतिक विंटल दर्च किया गया यहीं कि जम्बु सर मंडी के अगर हम बात करते हैं तो सौधे हुए 3400 रुपाय प्रतिक विंटल पर जबकि राजिस्थान की मालपुरा मंडी में बिक्वाली हुई 3800 रुपाय प्रतिक विंटल पर और यहीं की विजन अगर मंडी की हम बात करते हैं तो यहां पर सौधी दर्च की गए 2250 रुपाय प्रतिक विंटल पर जो सभी बाजार भाव हमने आपको बताई यह आवक और गुनवत्ता के अनुसार हैं तो जाना अपने अलग-अलग मोटे अनाजों के बाजार के हाथ के बारे में इसके साथ वक्त चला है को चोड़ी से ब्रेक का आगी जानेंगे हम तेल और जीरे का हाला बने रहे दूरदार्शन के सान परते एक तेरह ही मरनी खबर क्रिशी और पशुपालन है एक दूसरे के पूरा घारांगन से लेकर व्यवसाइक फार्म तक मुर्गी पालन से लेकर रेगिस्तान के जाहस तक विमारियों से अब पशुपालक ना हो परिशान विश्यशक्य करेंगे आपकी समस्या का समधान जुडिये हमसे पूछी अपने सवाल इमेल के जरिये भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं हमारी इमेल आइडी है देखिए अपना पशुचिकित सकत हर रविवार शाम साड़े छे बजे दूरदाशन किसान चैनल पर रेके बाद दूरदाशन किसान के मर्डी काबर में आप सभी का फरसे स्पाकर आईए बात करते हैं अनार के बासार फाओ की चतीजगर की दुर्ग मर्डी की बात करेंगे तो अनार का जो बासार फाओ है यहां दर्च क्या-क्या अनार के बाद आईए बुलिटन में बात करते हैं तिल के बासार की इन दुनों क्रिशु पज मंडियों में तिल की आवक बिल्कुल सामाने सी बनी हुई है इसके बासार फाओ की बात करें तो एक मार्क नेट के मताबिक शनिवार को गुजरात की जुराज़कोट मंडी है तिल के सौदे यहां हुए जबकि राज़े की इद्रोल मंडी में बासार भाओ 13,890 रुपए प्रतिकुइंटल दर्च किया गया राजिस्थान की मालपुरा मंडी में इस दौरान तिल के सौदे 14,600 रुपए प्रतिकुइंटल पर हुए सभी बासार भाओ आवक और गुनवर्ता की अनुसार इस साल घरी इनुस्तर पर तिल की जो परज है उसमें कमी देखने को मिल सकती है खुर्शी मंतराले के तीसरे अगरे मनुमान के मताबिक साल 2022-23 में कुल तिल की बैदावार 7,50,000 तन रहने का अनुमान जो ताया गया है जबकि साल 2021-22 के अगरम बात करते हैं तो इस दौरान खरी तिल की उपच 7,89,000 तन रही थी यानि कि इस साल कुल तिल की उपच में 49,000 तन तक की कमी देखने को मिल सकती है जिसका असर आगयाने वाले समय में खुर्शी उपच मंडियों तिल के बाजार भाव पर पढ़ सकता है अब हम तिल की बुआई की बात करें तो चालू खरीफ सीजन में तिल की जो बुआई है बीते साल से पीछे चल रही है साल 2023 के लिए जारी तासा आंकणों के मताबक 22 सितंबर तक खरीफ तिल की खेती 12,33,000 हेक्टेर में हो चुकी है जबकि बीते साल की समान अवधी के दोरान तिल की जो बुआई है 13,32,000 हेक्टेर में होई थी तो तिल को लेकर भी क्या जानकारी दे रहे हैं कुमादिट एक्सपर्ट आए जानते हैं क्या कहेंगे साहिल जी तिल को लेकर आप जी बिल्कुल देखे करम तिल के आंकुड़ पे नजर डालते हैं तो तिल के जो फंडामेंटल है मजबूत बने हुए है ग्रेलू स्तर पर हम देखते हैं तो उत्पादन शम्ता जो है पिछले वर्ष के मुकाबले कम होते हुए नजर आ रही है इसके लावा घ्रेलू मांग की बात करते तो वहां पर लगबग जो है दो से चार्ट परतिशत तक का सुधार आमें देखने को मिला है बिल्कुल तो यहाँ पर सुधार देखने को मिल रहा है अच्छे स्तर पर बने हुए हैं बाजार भाव तो किसान क्या कर सकते हैं ऐसे में बिल्कुल किसान भाईवें तिल के अंदर तेजी करके चल सकते हैं अक्टूबर नॉवंबर में हो सकता है हमें 40-70 रुपे कुंडल तक की तेजी देखने को मिलेगी जे बिल्कुल थोड़ा सा इंतिजार करके जरूर चल सकता है किसान आगे इसमें और भी जादा मस्बूती का नुमान जो टाया जा रहा है इसके साहिल जी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे आप हमारे साथ जुड़े आपने एहम जिंसों पर जानकारियां हमारे साजा की हैं बहुत-बहुत धन्यवाद आपका बात हो गई यहां पर जिन्सों की अब खास्तोर पर जीरे के बारे में आपको हम अवगत करवाते हैं क्रिश्य उपज मंडियों में इन दिनों जीरे की आवक बता दें आपको बिल्कुल सामाने सी बनी हुई है बाजार भाव की बात करें तो एगमाकनेट के मताबिक शनिवार को गुजरात की जो ध्रोल मंडि है यहां पर जीरे का बाजार भाव 43,000 रुपए प्रतिकुल दर्च किया किया जबकि राजे की राजकोट मंडि में इस दौरान जीरे के सौधे 49,000 रुपए प्रतिकुल पर हुए यह जो बाजार भाव हमने आपको बताई आवक और गुणवत्ता के अनुसार है बताई आपको कि घरेल उसतर पर इस साल जीरे की पैदावार में पढ़ाद देखने को मिल सकती है पारति मसाला बोर्ड के मताबिक साल 2022-23 के दौरान जीरे की उपज में बढ़ोतरी होने का अनुमान जताया गया है जिसका जीरे के बाजार फाव पर पड़ सकता है साल 2022-23 की बात करते हैं तो इस दौरान देश भर में जीरे की पैदावार 6,27,31 टन होने का नुमान जताया जा रहा है जबकि बीते साल के जमाना वधी के दौरान जीरे के उपज 5,55,789 टन रही थी यानि कि इस साल जीरे की पैदावार जो है बीते साल से 71,242 टन जादा हो सकती है तो जीरे के बाजार का हाल आपने जाना इसे के साथ बढ़ते हैं आगे और आपको बताते हैं अलग-अलग मंडियों में गाजर की जुबिक वाली है वो किस तर पर हो रही है कुझरात की सूरत मंडी में गाजर का बाजार भाव 2250 रुपाय प्रतिक विंटल रहा जबकि 36 गड़ की दुर्ग मंडी में सोधे 3000 रुपाय प्रतिक विंटल पर हुए महराश्ट की पूरे मंडी में 2500 रुपाय प्रतिक विंटल पर इसकी दिखवाली हुई तो वहीं पंजाब की लुध्याना मंडी में जो बाजार भाव है 900 रुपई प्रतिक विंटल तर्चिक खिया गया तो आपनी जान लिया लग-लग मंडियों में गाजर के बाजार भाव के बारे में इसे के साथ बढ़ते हैं आगे और अंत में आपको बताते हैं प्यास के हाल के बारे में चतीजगड की दुर्ग मंडी का करेंगे जिकर प्यास का बाजार भाव 2700 रुपई प्रतिक विंटर रहा चबकि गुजरात की सूरत मंडी में 2400 रुपई प्रतिक विंटर पर इसके सौधे हुए मद्रप्रदेश की काला पीपल मंडी में 2,205 रुपए प्रति क्विंटल इसका बाजार भाव रहा और वहीं महराश्ट की लास सिल गाव मंडी में विक्वाली दर्च की गई 3,200 रुपए प्रति क्विंटल पर जो सभी बाजार भाव हम आपको बता रहे हैं ये आवक और गुणवत्ता के अनुसार है तो जाना आपने अलग-अलग जिंसों के बाजार के हाल के बारे में इसे के साथ आज के मंडी खाबर में बस इतना ही उमीद है किसानों को अपनी उपच का सही भाव लेने में मंडी खाबर से जरूर मदद मिल रही होगी एक विशेश जानकारी और आपके लिए टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं इस QR कोड को आप स्कान कर लीजे सीधा पहुंचेंगे मारी यूट्यूब चानल पर आप मंडियों का हाल जान सकते हैं मंडी खाबर के साथ फिलाल के लिए हमें दीजे जासत लेकिन आप बने रहे हैं दूर दाशन के सान पर नमस्कार झाल